Anant Ambani और Radhika Merchant की प्री वेडिंग सेरेमनी में परफॉर्म करने के लिए बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार यानी कि अक्षय कुमार ने अपना सालों पुराना नियम तक तोड़ डाला है। नमस्कार, स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। दरअसल जामनगर में Anant Ambani और Radhika Merchant की प्री वेडिंग इवेंट में बॉलीवुड सेलेब्स ने खूब धमाल काटा। शाहरुख खान, सलमान खान और आमिर खान स्टेज पर एक साथ डांस करते हुए नजर आए, तो वहीं अक्षय कुमार की एनर्जेटिक परफॉर्मेंस देखकर Mukesh Ambani इमोशनल भी हो गए। उन्होंने परफॉर्मेंस के बीच जाकर अक्षय कुमार को गले लगा लिया। अब हालिया इंटरेक्शन में अक्षय कुमार ने इवेंट के बारे में कई सारी बातें कही हैं। अक्षय कुमार ने बताया है कि इस इवेंट के लिए उन्हें अपना सालों पुराना एक नियम तोड़ना पड़ा, क्योंकि ये फंक्शन रात के तीन चार बजे तक चला, जबकि वो जल्दी सोने और जल्दी जागने वाले इंसान हैं। दरअसल आपको बता दें कि हिंदुस्तान टाइम्स के बातचीत के दौरान अक्षय कुमार ने अंबानी के इवेंट की अपनी परफॉर्मेंस पर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि यह सुबह करीब तीन बजे तक हुआ, बहुत ग्रैंड इवेंट था। अंबानी परिवार बहुत प्यारा है और खूब ख्याल रखता है। इवेंट में कोई भी अकेला ना रहे, इसके लिए उन्होंने हर संभव प्रयास किया है। अनंत और राधिका बहुत प्यारे होस्ट भी हैं। महाकाल का इस हैप्पी कपल पर आशीर्वाद बना रहे। आपको बता दें, दरअसल अनंत और राधिका का प्री वेडिंग इवेंट एक से तीन मार्च तक चला था। शनिवार की रात को अक्षय कुमार ने परफॉर्मेंस दी थी और सोशल मीडिया पर अक्षय कुमार के वीडियोस भी काफी ज्यादा वायरल हुए हैं। एक वीडियो में दिखाई दे रहा है कि अक्षय कुमार ढोल बजा रहे हैं और जनता के साथ नाच भी रहे हैं। अक्षय ने कई गानों पर डांस किया। इसके बाद कपल के लिए गुड़ नाल इश्क मिठा गाना भी डेडिकेट किया। परफॉर्मेंस के आखिर में मुकेश और nita ambani ने अक्षय कुमार को गले लगा लिया था। अक्षय कुमार पर्सनल लाइफ में अपने डिसिप्लिन के लिए जाने जाते हैं। वो कई बार ये बता चुके हैं कि वो कैसे सुबह चार बजे उठ जाते हैं और शाम को छह सात बजे तक खाना खा लेते हैं और जल्दी ही सो जाते हैं। मगर उन्हें इस इवेंट के लिए अपना पूरा सिस्टम बदलना पड़ा और रात के तीन चार बजे तक जाग करके परफॉर्मेंस देनी पड़ी। अक्सर कई सारे प्लेटफॉर्म में जब अक्षय कुमार से इंटरव्यू लिया जाता है और उनसे पूछा जाता है कि आप जो बॉलीवुड की पार्टीज होती है उसमें क्यों नहीं नजर आते हैं, तब अक्षय कुमार ये बातें कहते हुए नजर आते हैं कि बॉलीवुड की जो पार्टीज है वो लेट नाइट तक होती है और कभी-कभी तो सुबह हो जाती है, और मैं जो हूँ बहुत डिसिप्लिन के साथ रहता हूँ। नौ दस बजे तक मैं सो जाता हूँ और सुबह चार बजे तक मैं उठ जाता हूँ, जिसकी वजह से मैं किसी भी बॉलीवुड की पार्टीज में जाना पसंद नहीं करता। साथ ही उन्होंने ये तक कहा है बॉलीवुड की पार्टीज को लेकर के कि इन पार्टीज में गॉसिप होती है और कभी-कभी तो लड़ाई झगड़े की भी खबर सामने आती है। ऐसे में मीडिया वालों को मिर्च मसाला भी मिल जाता है, जिसकी वजह से इन चीजों को मैं अवॉइड करता हूं और ऐसी पार्टी से दूरी बना करके रखता हूं। खैर, अगर हम बात अक्षय कुमार की करें तो अक्षय कुमार वाकई में जिस तरीके से फिल्मों में काम करते हैं उसको लेकर के उनके जो को स्टार है वो भी बातें कहते हुए नजर आते हैं और उनका कहना होता है अक्षय कुमार जो है डिसिप्लिन के साथ सेट पर आते हैं, अपनी फिल्मों को खत्म करते हैं और जिस तरीके से उनकी फिल्में होती हैं वो एक दो महीने में किसी भी प्रोजेक्ट को खत्म कर देते हैं। और ऐसा देखने को भी मिलता है कि साल में जहां किसी स्टार की दो तीन सालों में एक फिल्म आती है तो अक्षय कुमार की एक साल में ही दो तीन फिल्में आ जाती है। कभी-कभी कुछ फिल्में अक्षय कुमार की चल पड़ती है तो कभी-कभी कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाती है। लेकिन इसके बावजूद अक्षय कुमार जो है वो इसी तरीके से डटे रहते हैं और फिल्मों पर काम करते रहते हैं। लेकिन लगातार अंबानी की प्री वेडिंग सेलिब्रेशन तो खत्म हो चुका है, लेकिन अभी भी चर्चा इसी प्री वेडिंग सेलिब्रेशन को लेकर के हो रही है। बता दें कि इस प्री वेडिंग सेलिब्रेशन में इंटरनेशनल गेस्ट भी पहुंचे हुए थे। इसमें rihanna, mark zuckerberg, Bill Gates समेत कई फेमस पर्सनालिटीज भी नजर आई थी। rihanna ने भी अपने डांस परफॉर्मेंस दी थी। खैर, अक्षय जल्द ही बड़े मियां छोटे मियां नाम की फिल्म में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म को अली अब्बास जफर ने डायरेक्ट किया है। इसके अलावा साल 2024 में उनका लाइनअप तगड़ा है। इस साल के अंत तक अक्षय की करीब 9 फिल्में रिलीज हो सकती है। इसमें से 2 फिल्मों में उनका कैमियो होगा। इस लिस्ट में बीएमसीएम के बाद Sarfira, Singham again, sky force, welcome to the jungle, the untold story of C Sharan Nair, Khel Khel Mein और हेरा फेरी 3 शामिल है। आपको बता दें हेरा फेरी मूवी की जो फ्रेंचाइजी है उसको लेकर के लोग बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे। जिस तरीके से हेरा फेरी हो या फिर फिर हेरा फेरी हो, ये दोनों ही फिल्में लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई थी और दर्शक कई दिनों से इसकी अगली फ्रेंचाइजी की मांग कर रहे थे, इसके अगले रीमेक की मांग कर रहे थे। और जिस तरीके से इस फिल्म में बाबूराव का किरदार हो, राजू का किरदार हो, फिर चाहे वो सुनील शेट्टी का किरदार हो, ये लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई थी और एक बहुत अच्छी कॉमेडी फिल्म रही थी। ऐसे में अब जल्द ही हेरा फेरी 3 देखने को मिल सकती है और साल 2024 में ही ये फिल्म रिलीज हो सकती है। तो वहीं सोशल मीडिया पर अक्षय कुमार को लोग जो हैं वो ट्रोल भी कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि ये वही अक्षय कुमार हैं जो कि अपने डिसिप्लिन के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने कभी कहा था कि वो तंबाकू गुटखा से भी दूरी बना करके रखते हैं, लेकिन जब इन्हें एक एड ऑफर किया गया था तो बाकायदा ये गुटखा खाते हुए भी नजर आते हैं। और जब रियल लाइफ में इनसे पूछा जाता है, इंटरव्यूज में इनसे पूछा जाता है, तब ये बताते हैं कि वो ना तो इन चीजों का सेवन करते हैं और ना ही वो इन चीजों को लेकर के कोई ऐड कभी करेंगे, चाहे कोई भी कंपनी उन्हें कितना भी पैसा ऑफर कर दे। लेकिन हाल ही में एक एड देखने को मिला था जहां पर शाहरुख खान, अजय देवगन और अक्षय कुमार जो है वो एक साथ पान मसाला का ऐड करते हुए नजर आते हैं, जिसके बाद उन्हें काफी ज्यादा ट्रोलिंग झेलनी पड़ी थी। हालांकि इसके बाद अक्षय कुमार ने कहा था कि वो आगे से इस तरीके का ऐड नहीं करेंगे, फिर चाहे वो किसी तरीके का तंबाकू हो, सिगरेट हो या फिर कोई भी नशीली पदार्थ हो, वो इस तरीके के ऐड में हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन अभी भी अगर आप पान मसाला का वो ऐड देखेंगे तो कहीं-कहीं अक्षय कुमार उस ऐड में नजर आ जाते हैं। अब ऐसे ही उनके डिसिप्लिन को लेकर के लोग ट्रोल कर रहे हैं कि अक्षय कुमार कहते थे कि वो जल्दी सोते हैं, जल्दी उठ जाते हैं और अपने इस डिसिप्लिन लाइफ को लेकर के, अपने इस रूल को लेकर के वो कोई समझौता कभी नहीं कर सकते, फिर चाहे वो कितनी भी कितने भी बड़े डायरेक्टर की फिल्म हो या फिर कोई भी बॉलीवुड की पार्टीज हो, चाहे फिर वो कैसी भी पार्टीज हो, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब अंबानी के यहाँ पर शादी होती है, उनके यहाँ पर फंक्शन होता है, तो यही अक्षय कुमार वहां पर चले जाते हैं और रात के तीन चार बजे तक अपनी परफॉर्मेंस देते हैं। यहाँ पर तो बॉलीवुड के जो तीनों खान्स हैं, जिनको लेकर के कहा जाता था कि वो कभी एक साथ एक मंच पर नहीं आ सकते और एक साथ कभी फिल्म में नहीं आ सकते, क्योंकि ये तीनों खान इतने ज्यादा महंगे हैं कि कोई इन्हें अफोर्ड ही नहीं कर पाएगा, अगर करता भी है तो उनके कपड़े बिक जाएंगे। ये बातें खुद शाहरुख खान ने कही थी। लेकिन अंबानी के फंक्शन में ये तीनों खान एक साथ मंच साझा करते हुए नजर आते हैं, बाकायदा डांस करते हुए नजर आते हैं और अपने अपने फेमस हुक स्टेप भी दोहराते हुए नजर आते हैं। ऐसे में लगातार इस वक्त अंबानी के इस प्री वेडिंग सेरेमनी के फंक्शन के जो वीडियो हैं वो लगातार वायरल हो रहे हैं और इसमें कई सारे सेलिब्रिटीज भी शामिल हैं, अंबानी परिवार भी है और उनके बहुत सारे फोटोज हैं जो कि आए दिन चर्चा का विषय बना हुआ है और सभी की नजरें इस प्री वेडिंग सेरेमनी पर है। खैर, अभी तो प्री वेडिंग हुई थी एक से लेकर के तीन मार्च तक, लेकिन जो Anant Ambani और Radhika Merchant की शादी है वो जुलाई में होनी है। लेकिन इससे पहले इस प्री वेडिंग को लेकर के हर ओर चर्चा है और लोग इसकी जबरदस्त तारीफ भी कर रहे हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।